नमस्कार प्यारे साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है PT's IAS ACADEMY द्वारा प्रस्तुत करंट अफेयर और एडिटोरियल एनालिसिस में। तेरहवां सत्र है, 28 जून है, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इससे पहले कि मैं आज की क्लास शुरू करूं, मैं आप सभी को याद दिला दूं, बस कुछ ही दिन बचे हैं। 6 जुलाई से मेरा साइंस और टेक्नोलॉजी क्रैकर कोर्स आ रहा है 25 क्लासेस का, जिसका कॉम्बो वर्जन भी उपलब्ध है, और 8 जुलाई से आ रहा है इकोनॉमी क्रैकर जो 36 क्लासेस का है, और इसका भी कॉम्बो ऑप्शन अवेलेबल है। ये ऐसे कोर्सेस हैं जो आप बिल्कुल मिस कर ही नहीं सकते। आज के आज एनरोलमेंट ले लीजिए। स्क्रीन पर दिखाई दे रही लिंक्स हैं, क्लिक करेंगे PDF डाउनलोड करके ओपन हो जाएंगी। ज्वाइन कीजिए आज के आज और ये कोर्सेस को अच्छे से कीजिए, आपका बहुत फायदा होगा। I hope to see you with me in the batches from sixth and eighth of July. Thank you so much. शुरू करते हैं आज की सीरीज हमारी। ये लेक्चर नंबर 13 हो गया है। इसमें याद रखिएगा, कोशिश हो रही है कि बिल्कुल सरल भाषा में सभी सीरियस सिविल सर्विसेज एस्पायरेंट्स को, यूपीएससी हो या स्टेट पीएससी हो, बहुत बढ़िया बढ़िया कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स को हम एकदम सिंपल भाषा में बता दें। अपनी नोटबुक अलग से बना लीजिएगा और आपके एक्सपीरियंसेस शेयर कीजिएगा। आज का पहला एडिटोरियल Pakistan और टेरर फाइनेंसिंग को लेकर है। प्रीलिम्स में, जीएस थ्री में, एसए में काम आएगा। Pakistan on the FATF grey list. प्यारे दोस्तों, FATF यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, Pakistan को ऐसी उम्मीद थी कि इस साल वो उसकी ग्रे लिस्ट की सूची से बाहर आ जाएगा FATF की, लेकिन ये 39 मेंबर का जो ग्रुप है उन्होंने इस साल ऐसा करने से मना कर दिया और Pakistan को कुछ और कामों की एक सूची पकड़ा दी कि भाई जहां तक आतंक और आतंक की फंडिंग का मामला है, तुम जरा पहले ये सारे काम करके आओ, फिर हम तुम्हारा केस देखेंगे। Pakistan 27 पॉइंट्स में से एक एक्शन पॉइंट में मार खा गया। उसने United Nation proscribed terror groups का पूरा प्रोसिक्यूशन नहीं किया। देखिए, प्रोसिक्यूशन का मतलब होता है कानूनी रूप से पूरा अभियोजन प्रक्रिया चलाकर लोगों को या तो जेल में डालना या उनको मुक्त कर देना, प्रोसिक्यूट। और प्रोस्क्राइब का मतलब होता है संयुक्त राष्ट्र ने जिनको प्रतिबंधित कर रखा है। समझ में आ गया आपको? और यह होने के बाद Pakistan ने पब्लिकली प्रोटेस्ट किया और यह कहा FATF को कि भाई आपने दूसरे देशों को भी कई बार ऐसी लिस्टों से बाहर निकाला है और आपने इस एक चीज के लिए मुझे अभी भी ग्रे लिस्ट में डाल रखा है। FATF दरअसल यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल के साथ काफी क्लोजली काम करता है टेरर ग्रुप्स की लिस्टिंग में, to check how countries are doing on AML and CFT. ये फुल फॉर्म्स आप सारे याद रखिएगा। तो जैसा कि आप जानते हैं, AML का मतलब होता है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग, धन शोधन। मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब होता है किस प्रकार से आप ब्लैक का पैसा व्हाइट करके टेरर फंडिंग में लगा सकते हो।
और CFT का मतलब होता है countering the financing of terrorism, यानी आतंकवाद को जो लोग वित्त पोषित करते हैं, पैसा देते हैं, आप उन लोगों को, उन चैनल्स को कैसे रोक पाते हैं। तो Pakistan ये सब करने में काफी हद तक नाकाम है। Pakistan FATF की इंक्रीज मॉनिटरिंग लिस्ट में रहा 2009 से 2015, 2015 में ग्रे लिस्ट से बाहर आया और 2018 में ग्रे लिस्ट में वापस घुसा दिया गया। इस बार Pakistan को बोला गया कि तुमने जैश ए मोहम्मद का जो बॉस है मसूद अजहर, उसको प्रोसिक्यूट कहाँ किया, तो पहले जाओ उसको करके आओ, फिर हम देखेंगे। लेकिन Pakistan ये बोल रहा है पब्लिकली कि भाई India ने बहुत एग्रेसिवली मेरे खिलाफ लॉबी किया, इसलिए मुझे इसमें डाल के रखा गया। कुछ ऐसा कहते हैं कि दरअसल ये सारी बातें नहीं हैं। अमेरिका को अभी Pakistan ने जो स्पष्ट बोल दिया था इमरान खान ने कि तुम एक बार अफगानिस्तान छोड़ के चले गए, उसके बाद Pakistan में तुमको मैं बेस बनाने नहीं दूंगा ड्रोन अटैक अफगानिस्तान में करने के लिए। हो सकता है अमेरिका ने पर्दे के पीछे FATF पे दबाव डाला हो। अब देखिए, हो तो कुछ भी सकता है। इमरान खान की सरकार ने यह बोला कि देखिए हमने बहुत कुछ किया है, 30 से ज़्यादा ऐसे यूनाइटेड नेशन द्वारा प्रतिबंधित आतंकियों को हमने प्रोसिक्यूशन किया है और उनको हमने टेरर फाइनेंसिंग के लिए पकड़ा है। लेकिन FATF ने कहा है कि देखिए आप दिखाने को तो ऐसा करते हैं, लेकिन बाद में आप उनको छोड़ भी देते हैं, और जब तक आप लश्कर तैयबा, जैश ए मोहम्मद, अल कायदा, तालिबान से जुड़े हुए सारे बड़े नेताओं का पूरा प्रोसिक्यूशन नहीं करेंगे और धन शोधन के पूरे चैनलों को तोड़ नहीं देंगे, तब तक अभी एक दो साल तो तुम ग्रे लिस्ट में ही रहोगे। तो ग्रे लिस्ट में रहने के क्या-क्या नुकसान होते हैं मुझे जरा कमेंट थ्रेड में आप बता दो। कोई देश अगर FATF की टेरर ग्रे लिस्ट में आ जाता है तो उससे उसका नुकसान क्या होता है, ये मुझे आप थोड़ा रिसर्च करके कमेंट थ्रेड में फटाफट बताओ। सेशन को लाइक और शेयर जरूर करना। जितना आप अच्छे से देखेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, उतना ये सेशन हमारा आगे और बढ़ता है। फ्री सेशन है, सभी लोगों का फायदा होगा। इतना सपोर्ट आप हमें जरूर कीजिए। भारत अभी भी वास्तविक न्याय की उम्मीद लगाए बैठा है, क्योंकि 2001 के संसद अटैक करने वाले लोग, मुंबई 26/11 करने वाले 2008 के लोग, या पठानकोट पर हमला करने वाले या पुलवामा, अभी तक उन सबको पकड़कर जेल कहां हुई है Pakistan में। भारत स्वयं भी म्यूचुअल इवैल्यूएशन रिपोर्ट को फेस करेगा और Pakistan कोशिश करेगा कि वो FATF में भारत के अपने AML और CFT regime पर भी सवाल उठाए। पिछले एक से दो सालों में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स का एक नया लक्ष्य आ गया है, extreme right wing terror ERW, और ये अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी के समर्थकों द्वारा 6 जून को हुए दंगों के बाद ज़्यादा रेलेवेंट हो जाता है। जो बाइडन तो इस चीज़ को भयंकर पुश करेंगे ही करेंगे, तो इसकी छाया किन-किन देशों पे पड़ेगी आने वाले सालों में, ये बहुत देखने लायक रहेगा। समझ में आ गया आपको? चलिए दोस्तों, I hope ये आपको बहुत सिंपल भाषा में अच्छा लग रहा है। तो कमेंट थ्रेड में आपने इसमें क्या सीखा, एक या दो सेंटेंसेस में समराइज करो। जो लोग थोड़ा अच्छा डिटेल में समराइज करना चाहते हैं, आपका तो स्वागत है ही।
On the third wave of Covid, तो अब ये सारी चर्चा कि भाई तीसरी लहर आएगी, तीसरी लहर आएगी, इसको थोड़ा हमको वैज्ञानिक रूप से साइंटिफिकली देखना चाहिए। भारत में आज भी दूसरी वेव क्रश तो हुई नहीं है, क्योंकि रोज पचास पचपन हजार केसेस तो आ ही रहे हैं ना। अब पचास हजार केस कम तो होते नहीं, और ये ऑफिशियली रिकॉर्डेड केसेस हैं, अनऑफिशियली तो इससे ये कहीं ज़्यादा भी हो सकते हैं। जैसे हमारी पिछली क्लासेस में आप में से कितने बच्चों ने बताया कि आपके गांवों में, कस्बों में, शहरों में दस बीस परसेंट ही काउंटिंग हुई है, बाकी तो हुई नहीं है। तो ये तो एक आम हिंदुस्तानी बोल ही रहा है ना भाई, इसमें कोई मैं या कोई हिंदू अखबार तो बोल ही नहीं रहा, ये तो आप लोगों ने खुद ही कंफर्म कर दिया। तो इसलिए हमें सावधानी बरतने की ज़रूरत है, मैं इसलिए ये बोल रहा हूँ। प्रीलिम्स के लिए, जी एस टू के लिए, एसए के लिए टेक्निकली ये यूजफुल रहेगा। Bharat already number of infected cases में नंबर टू है और मौतों की टैली में नंबर थ्री है। सेकेंड वेव अभी तक पूरी तरह समाप्त नहीं हुआ है। अब राज्यों की मजबूरी है अर्थतंत्र को जिंदा करने के लिए लॉकडाउन तो हटाने पड़ेंगे। अब अगर भारत के लोगों ने कोऑपरेट नहीं किया तो थर्ड वेव आ जाएगी। अभी एक और मैथमेटिकल मॉडल आया, आजकल ये मॉडल से बड़ा डर लगता है क्योंकि ये सारी गलत साबित हो जाते हैं फाइनली। देखिए, भारत में अभी तक दो बड़े प्रेडिक्शन थे जो स्पेक्टेकुलरली गलत हुए। अप्रैल 2020 में नीति आयोग के हेल्थ मेंबर जो हैं, जो पूरा कोविड कोऑर्डिनेट कर रहे हैं response, doctor V K Paul paediatrician, उनकी एक बहुत फेमस प्रेस मीट हुई है जिसमें उन्होंने कहा था अप्रैल 2020 में कि 15 मई 2020 को भारत का आखिरी कोविड केस आएगा। अब आप सोचिए, वो उस टास्क फोर्स के पूरे कोऑर्डिनेटर रहे थे लंबे समय। इस साल आईआईटी कानपुर के बड़े प्रोफेसर हैं मनिंद्र अग्रवाल जी, उन्होंने लंबा चौड़ा मॉडल जारी किया फरवरी में ट्विटर पे कि कोई सेकेंड वेव नहीं आएगा, और उसके बाद ऐसा वेव आया कि टांगे टूट गई देश की। तो हम ये देख चुके हैं कि बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स के सारे प्रेडिक्शन धूल में मिल गए, इसलिए अब बहुत डर लग रहा है लोगों को। आईसीएमआर और इंपीरियल कॉलेज लंदन के मैथमेटिकल मॉडल्स ने बताया कि एक संभावित थर्ड वेव भारत में आएगी तो छोटी रहेगी, और अगर आई और किलर रही तो तीन बड़ी खतरनाक चीजों का एक साथ होना बहुत जरूरी होगा, ट्राइफेक्टा। पहला, जिन लोगों को अभी इंफेक्शन हो चुका है उनमें से एक तिहाई लोग अपनी इम्यूनिटी अगर खो दें, प्लस कोई ऐसा नया वेरियस वायरेंट मतलब डेल्टा डेल्टा प्लस के अलावा कोई ऐसा आ जाए जिसका रिप्रोडक्टिव रेट आर जो है 4.5 से ज्यादा हो, मतलब उससे इन्फेक्टेड एक आदमी 4-5 लोगों को इन्फेक्ट कर रहा है। और तीसरा, ये दोनों चीजें तब हों जब सेकेंड वेव अगले 20-30 दिनों में लगभग समाप्त हो रहा हो, तो फिर एक खतरनाक थर्ड वेव आ सकता है, अदरवाइज नहीं। आप समझ गए बात। और हमारा टीकाकरण का कार्यक्रम जितना ज्यादा विस्तारीकरण होगा उतना हमारे पास प्रोटेक्शन है। अगर हमने अगस्त 2021 तक दो डोजेस लगा दिए हमारे लोगों को 40%, भारत की आबादी की 40% को हमने एडल्ट आबादी की दो डोजेस लगा दिए 31 अगस्त तक, तो सिम्टोमेटिक इंसिडेंस 55% तक डाउन हो जाएगा। आज की स्थिति क्या है? भारत की आबादी में 4% को दो डोज लगे हैं, 20% को एक डोज लगा है, मतलब अभी तो डे टू डे स्ट्रगल है। मोदी सरकार ने पब्लिकली घोषित कर दिया है कि 31 दिसंबर तक मैं 94.4 करोड़ एडल्ट्स को सबको टीके लगवा दूंगी, ऐसा सरकार बोली है। अब हुआ यह है एक अच्छी चीज़ कि पिछले तीन महीने के इतने भयानक धमाके के बाद राज्यों को अब ये समझ में आ गया है कि कहाँ, कैसे, कब, क्या माइक्रो लेवल पर करना है। तो सरकार को राज्यों को साथ में लेके वैक्सीन्स का प्लानिंग करना चाहिए, नहीं तो कोई मतलब नहीं है। सैडली भारत के सारे फोरकास्टर्स और मॉडलर्स और साइंटिस्ट अभी तक पूरी तरह प्रेडिक्शंस गलत करते आए, इसलिए अब आगे उन पर भरोसा करना with a pinch of salt और अ बैग फुल ऑफ सॉल्ट ही होगा। Will breakthrough infections happen? इसका जवाब किसी के पास नहीं है। ब्रेक थ्रू का मतलब ये होता है, मान लो मैंने दोनों डोज लगवा लिए वैक्सीन के और उसके बाद भी मुझे Covid ने पकड़ लिया, इसको कहते हैं ब्रेक थ्रू इन्फेक्शन। तो ये एग्जाम में कहीं एमसीक्यू में बन सकता है। तो मुझे एक बार कमेंट थ्रेड में बताइए अभी तक के कितने वेरिएंट आए हैं दुनिया में और उनमें सबसे खतरनाक कौन से पाए गए हैं और वेरिएंट दरअसल होते क्या हैं, मुझे सरल भाषा में बताओ। What are Covid variants, मतलब ये बनता कैसे है ये समझाओ। तो क्या डेल्टा और डेल्टा प्लस हमारे वैक्सीन्स को हरा पाएंगे, ये हमें मालूम नहीं है। भारतीयों से अभी अपेक्षा है Covid अप्रोप्रिएट बिहेवियर रखिए, हमेशा मास्क लगा के निकलें, भीड़ों से दूर रहें, फिजिकल डिस्टेंसिंग करें, साबुन से हाथ धोते चलें, एयर कंडीशन हॉल्स में न जाएं, खिड़कियां दरवाजे खुले रखें ताकि वायरस का एयर प्रोपोगेशन मिनिमम रहे और फटाफट टीका लगवाओ। वैक्सीन हेजिटेंसी करने वालों को तो यार सज़ा मिलनी चाहिए, उनको तो हमारा ये सेशन पाँच पाँच बार देखने की सज़ा होनी चाहिए। अरे सर ऐसा मत करो सर, एक बार में दम निकल जाता है सर, ऐसा मत बोलो यार। I hope आपको मज़ा आया, इसको समराइज कर दो तो हम तीसरा बड़ा धमाका लेके तैयार हैं। तीसरा आज का हमारा एडिटोरियल आज के तेरहवें सेशन में, पूरी प्लेलिस्टें अच्छे से देख रहे हो ना, सारी प्लेलिस्टें मैंने दे दी हैं आपको भैया। हाँ, what the Jammu and Kashmir outreach really means. अब क्योंकि ये बहुत ही बड़ा टॉपिक है इसलिए क्या हो रहा है कि अलग-अलग ऑथर्स अपनी अलग-अलग राय ला रहे हैं और हम भी इसको पढ़ रहे हैं। कुछ समय बाद अगर ये रिपीट हुए तो फिर हम इनको अवॉइड करके दूसरे एडिट भी ले सकते हैं। प्रीलिम्स में G S one two three one, क्योंकि फिर उसमें कॉन्स्टिट्यूशन और हिस्ट्री भी आ जाएगा थोड़ा बहुत, <clears throat> Indian independence movement से संबंधित बातें। टू क्योंकि गवर्नेंस के इश्यूज तो हैं ही, और थ्री क्योंकि सिक्योरिटी टेरर वाले इश्यूज हैं, इसलिए मैंने सारे लिख दिए, ठीक है। तो अब क्या कहते हैं भैया हैप्पी मैन जैकब, वो कहते हैं कि Jammu and Kashmir के सारे बड़े नेता जब 24 जून 2021 को मोदी और शाह से दिल्ली में मिले तो ये बड़ी अच्छी बिगनिंग एक हॉरिबल पैच के बाद थी और शायद ये एक बहुत बड़ा संदेश है कि यहाँ से आगे एक पक्षीय राजनीति अब कैसे चलने वाली Jammu and Kashmir में, उसका एक संदेश था। ऐसा लग रहा है कि अब Jammu and Kashmir के लिए राजनीति के नए नियम सेट कर दिए गए हैं और सारे लोग चुपचाप उसको फॉलो करें, ये उम्मीद होगी। 24 जून की मीटिंग जो थी उसको कई लोग ऐसा बोल रहे हैं, ऐसा ये भाई साहब कह रहे हैं कि ये क्लाइंब डाउन है बीजेपी का, ये हार हो गई बीजेपी की, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये ऑथर कहता है कि ये बहुत ही पॉलिटिकली एक, अ, क्लेवर मूव है और tactically it is just a half measure. कोई ये ना समझे कि tactically government has dialled down.
पॉलिटिकली क्लेवर क्यों है? क्योंकि अब सारी बातें इस पर आ जाएंगी कि भैया सेंटर जो है, हमने जो नई डिमांड्स रखी हैं कश्मीर के नेताओं ने, उस पर कब ध्यान देगा। समझ में आया आपको? सारा फोकस उस पर चला जाएगा। इस बात पर अब फोकस ही नहीं रहेगा कि 2019 में जो इतना बड़ा डिसीजन केंद्र सरकार ने लिया था, वो जो बोल के लिया गया था, वो दो लक्ष्य पूरे हुए कि नहीं। पहला लक्ष्य था आतंक को जड़ मूल से विनाश करना और दूसरा था चारों ओर बढ़िया समृद्धि Jammu and Kashmir में लाना। भाई आतंक समाप्त तो समृद्धि बढ़े, ये तो कोई बातें भी नहीं कर रहा है आजकल, क्योंकि पहले एक साल तो सिक्योरिटी लॉकडाउन हो गया और उसके बाद डेढ़ साल से Covid के लॉकडाउन चल रहे हैं, तो वहाँ का जो अब ये यूटी बन गया है आर्थिक रूप से तो उसकी कमर वैसे भी पूरी तरह से टूट ही चुकी है। और फरवरी 2021 में एलओसी पर Pakistan के साथ बैक चैनल टॉक के बाद जो सीज फायर हुआ, तब तक आतंक की घटनाएं तो कंटिन्यूअसली चल ही रही थी, इन्फिल्ट्रेशन चल ही रहा था, सिक्योरिटी चैलेंज बनी ही हुई थी। डबल लॉकडाउन की वजह से क्या वहाँ के स्थानीय कश्मीरी लोग बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं? ये तो प्रोटेस्ट हो नहीं पा रहे हैं क्योंकि डबल लॉकडाउन, पहला लॉकडाउन इंटरनेट वाला और सिक्योरिटी वाला और दूसरा Covid वाला, तो आप ये जज भी नहीं कर सकते कि आम एक ऑर्डिनरी कश्मीरी कैसा फील कर रहा है। बीजेपी को कोई नुकसान नहीं हुआ है क्योंकि अमित शाह पहले भी हम राज्य का दर्जा दे देंगे, राज्य का दर्जा दे देंगे, ऐसा दो तीन बार बोल चुके, तो नया क्या बोले? तो अब तो ये पूरा एक बार्गेन हो गया है कि तुम्हें राज्य चाहिए या आर्टिकल 370 पे बात करनी है, बोलो एक चीज पे बात कर लो। तो कश्मीरी नेता जो हैं, अब उनके पास प्यारे साथियों कोई चॉइस ही नहीं है सिवाय इस ट्रेड ऑफ को एक्सेप्ट करने की। अगर कश्मीर के नेता स्टेटहुड का रिटर्न एक्सेप्ट कर लेते हैं, बिना Jammu and Kashmir की यूनियन टेरिटरी का पूरा जो यूटी बनते ही दो भाग हुए वो पूरा फिर से रीयूनिफाई हो जाए या स्पेशल स्टेटस वापस मिले, तो तो पॉलिटिक्स हमेशा के लिए बदल गई इस क्षेत्र की। परिसीमन प्रक्रिया तो वैसे भी चल ही रही है, जिसमें जम्मू में ही असेंबली सीट ज़्यादा बनने वाली हैं तो कश्मीर की वैल्यू वैसे भी गिरी जाएगी। Since politics without statehood has no meaning at all, तो कश्मीर के नेता चुपचाप स्टेटहुड के लिए हाँ बोल देंगे, आर्टिकल 370 का मुद्दा हमेशा के लिए खत्म। तो संघ परिवार की आइडियोलॉजिकल जीत हो गई, क्योंकि ये उनका बहुत बड़ा मुद्दा दशकों से रहा है। Pakistan ने अगस्त 2019 से बार बार ये बोला था कि मैं तो बातचीत ही नहीं करूंगा जब तक तुम ये डिसीजंस वापस नहीं लोगे, लेकिन उसको विश्व में किसी ने भी ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया। सपोर्ट तो क्या किया, उसको तो FATF में और घुसा दिया अंदर। आज फरवरी 2021 के एलओसी सीज फायर के बाद Pakistan बहुत ठंडा हो गया है और वो रिस्टोरेशन ऑफ स्टेटहुड को मान के शायद चुप हो जाए तो ये भारत की बहुत बड़ी विजय होगी। India's counter strike in the Khyber Pakhtunkhwa province, वो सब जो हुआ था, उससे क्या हुआ है कि एक नया नॉर्मल आ गया है कि भाई टेरर अटैक के बाद भारत हो सकता है एयरफोर्स भेज के हमले करे, और वो भी कन्वेंशनल वॉरफेयर। तो वो न्यूक्लियर वेपन, न्यूक्लियर वेपन वो वाली सारी चर्चा भी जो भारत Pakistan के कंटेक्स्ट में होती थी वो होना ही बंद हो गई है। आप समझे?
टेरर और इंसर्जेंसी, बड़ा सवाल यह है कि ये जितने भी पॉलिटिकल गेन्स हुए हैं, ये तो बहुत अच्छी बात है केंद्र सरकार के लिहाज से, लेकिन क्या एक बार सिचुएशन नॉर्मल हुई, लॉकडाउन हटे, सारी पॉलिटिक्स शुरू हुई, इलेक्शन हुए, सरकार बनी, उसके बाद जो एक आम कश्मीरी है और जो गुस्सैल कश्मीरी है आज, क्या टेरर और इंसर्जेंसी को बढ़ावा देगा? क्योंकि आज की तारीख में केंद्र सरकार ने पिछले ढाई, दो ढाई सालों से जितने भी डिसिडेंट्स और पृथकतावादी हैं उनको तो बिल्कुल हाशिए पे कर दिया, दरकिनार कर दिया है। तो कश्मीर के खुलने के बाद असली एसिड टेस्ट होगा और वही केंद्र सरकार भी नजर गड़ाए बैठी है। आ गया समझ में दोस्तों? तो एक बार इसकी फटाफट समरी निकाल दीजिए। आपकी राय अगर इससे भिन्न है तो आपकी भिन्नता का भी हम स्वागत करते हैं और हैप्पी मन जेकब को आप बता सकते हैं कि नहीं भाई हमारी राय ये है, कमेंट हेड में बताते चलिए। ये चारों प्लेलिस्टें सारे सेशन अच्छे से देख लेना दोस्तों, क्लिक करके आप इनको ओपन कर सकते हैं। ये 100% I S oriented काम हो रहा है, इसको ध्यान से पढ़ो, अच्छे से पढ़ो और जीवन में आगे बढ़ो। चौथा बहुत ही तगड़ा लेख है, आपको बहुत अच्छी अच्छी चीजें पता चलेंगी एग्जाम के लिए, प्रीलिम, जी एस टू और एसए के लिए। भारत की queer community fights on, queer community यानी L G B T Q plus, जिनका सेक्सुअल ओरिएंटेशन हेटेरोसेक्सुअल से अलग होता है, उनको कहते हैं queer community. Google doodle जून 2021 में डॉक्टर फ्रैंक कैमेनाई की, जो कि अमेरिका के गे राइट एक्टिविस्ट थे, इसने फिर से पूरे विश्व में जो है L G B T Q community की तकलीफों, खासतौर पे भारत में उनकी तकलीफों पर एक प्रकाश डाला। और ये डॉक्टर फ्रैंक कैमेनी कौन थे? बहुत बड़ी हस्ती थी। उन्होंने अमेरिका की मेडिकल कम्युनिटी ऑफिशियली होमोसेक्सुअलिटी को मेंटल डिसऑर्डर बोलती थी, उसको चैलेंज दिया। समझे आप? पहले 1970 में अमेरिका भी इतना ओपन नहीं था, वहाँ बोला जाता था कि समलैंगिकता, किसी आदमी का आदमी से प्यार करना, किसी औरत का औरत से प्यार करना, ये मानसिक बीमारी है, मतलब ये एक्चुअल बीमारी है। तो डॉक्टर फ्रैंक कैमिनी ने कहा था कि ये क्या बकवास है, ये प्राकृतिक है, इसमें कुछ भी अप्राकृतिक नहीं। अब तब तो उस वक्त उनका भी बहुत मजाक उड़ाया ही गया होगा, लेकिन अब तो दुनिया बहुत मॉडर्न और लिबरल हो गई, तो ये चीजें थोड़ी-थोड़ी एक्सेप्ट हो गई हैं इवन भारत जैसे बहुत कंजर्वेटिव स्थिति में। 1970 से ग्लोबल एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी जो है, lesbians, gays, bisexuals, transgenders, queer plus community दुनिया भर में आगे बढ़ी, लेकिन भारत में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। आज पूरे भारत में अगर एलजीबीटीक्यू लोग खुद को आइडेंटिफाई करते हैं तो उन पे एक दाग लगा दिया जाता है और ये लोग अदृश्य हैं, ये आपको दिखेंगे ही नहीं, इनविजिबल हैं या समाज ने उनको इनविजिबलाइज्ड करके रखा है। बहुत अच्छा शब्द है ये, उनको अदृश्य करके रख दिया जबर, जबरदस्ती। और ये हमारे संवैधानिक सिद्धांतों से बिल्कुल उल्टा है। भारत का जो स्टेट अपैरेटस है और जो कानून है, इन्होंने हमारी इस सीमा पर पड़ी हुई Queer community का बहुत एब्यूज किया है, जबकि हमारा संविधान बहुत स्पष्ट बोलता है कि हर व्यक्ति को अपनी पर्सनालिटी को फुल्ली डेवलप करने का मौका मिलेगा। तो ये तो असंवैधानिक है। संविधान बोलता है ना, to free the enslaved Indians, it is the judiciary and not the executive which has given some freedom. तो पिछले 75 सालों में भारत में केवल न्यायपालिका ही है जिसने पिछले 10, 15, 20 सालों में थोड़ा बहुत कानूनी बात इनके फेवर में की, सरकारों ने हमेशा इनके अगेंस्ट बात की है। बात समझ में आ गई आपको? क्योंकि सरकारें हमेशा सोशल कॉन्फॉर्मिज्म की बात करती है। तो कमेंट थ्रेड में मुझे बताइए, what exactly is the word conform, socially conforming to the standard, क्या मतलब होता है इसका? तो लड़ाई क्या है? सरकार बोलती है सोशली कन्फर्मिस्ट हो जाओ, क्यूर लोग बोलते हैं ये हमारी इंडिविजुअल चॉइस है और संविधान इंडिविजुअल चॉइस पे बना है। याद रखिएगा दोस्तों, संविधान का जो पार्ट थ्री है जिसमें फंडामेंटल राइट दिए हैं वो इंडिविजुअल को सोसाइटी से ऊपर रखता है, सोसाइटी को इंडिविजुअल से ऊपर नहीं रखता। तो भारत के हजारों साल के इतिहास में यह पहली बार हुआ जब इंडिविजुअल सोसाइटी के ऊपर रखा गया as per modern liberal norms. इसलिए हमारा संविधान मील का पत्थर है भारत के इतिहास में, और इसीलिए कई लोग उससे नफरत भी करते हैं। एक बहुत बढ़िया बड़ा केस जो Navtej Singh Johar and others versus Union of India था, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने अंततः वो काम कर दिया जो बहुत पहले होना था। हमारे इंडियन पीनल कोड की धारा 377 को डीक्रिमिनलाइज कर दिया, यानी अगर कंसेंसुअल होमोसेक्सुअल बिहेवियर एडल्ट्स के बीच में हो रहा है तो वो आपराधिक गतिविधि नहीं होगी। तो भारत में सच्चे अर्थों में एलजीबीटीक्यू को ताकत यहां से मिली। और इसमें एक बहुत बड़ी चीज आप लोग एग्जाम के हिसाब से याद रखना, प्रोग्रेसिव रियलाइजेशन ऑफ राइट्स, ये डॉक्ट्रिन दे दी सुप्रीम कोर्ट ने। अधिकार हमेशा बढ़ेंगे, हर एक गुजरते साल के साथ अधिकार बढ़ेंगे, कम नहीं हो सकते। Progressive realisation of right. Delhi high court ने भी एक बढ़िया काम किया था नाज फाउंडेशन वर्सेस गवर्नमेंट के खिलाफ के केस में, जब उन्होंने कहा था कि धारा 377 जो है वो हमारे आर्टिकल 14 गारंटी ऑफ इक्वालिटी को पूरी तरह से हनन करता है, क्योंकि सेक्शन 377 आईपीसी ने अनरीजनेबल क्लासिफिकेशन यानी एक गैर अनुचित वर्गीकरण कर दिया था, क्योंकि होमोसेक्सुअल को एज अ क्लास ट्रीट कर रहे हो तो वो आप नहीं कर सकते। लेकिन क्या समाज ये सब मान रहा है? बिल्कुल भी नहीं। आज भी Queer community को एम्प्लॉयमेंट, हेल्थ और पर्सनल रिलेशनशिप में बहुत ज्यादा दिक्कत है। भारत में एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी उनकी जो प्ली है वो ये कि सेम सेक्स मैरिज को अब आप एक्सेप्ट कीजिए, क्योंकि ये लास्ट स्टेप होगी एक अधिकारों की प्राप्ति में। भारत सरकार ने इसका विरोध कर दिया है कोर्ट में कि भारत में हम इसकी इजाजत बिल्कुल भी स्वीकार नहीं कर सकते। Decriminalisation of section 377 doesn't mean same sex marriages are legal, ये सरकार का दावा है, ठीक है। तो सरकार तो बिल्कुल भी नहीं चाहती कि अधिकार आगे दिए जाएं। अमेरिका का जो सुप्रीम कोर्ट है 2015 में ओबरगेफेल वर्सेस हॉजेस केस में कंफर्म कर चुका है कि सेम सेक्स मैरिज से ही इन लोगों को समाज में इज्जत मिलेगी। दुनिया के 29 देशों में सेम सेक्स मैरिजेस अलाउड है, भारत में डिसअलाउड है।
आर्टिकल 15 भारत का कहता है कि स्टेट नागरिकों के खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकता। किन ग्राउंड्स पे नहीं कर सकता? Religion, race, caste, sex, place of birth. LGBTQ community अब ये बोल रही है कि इस सूची में religion, race, caste, sex, place of birth, कृपया जेंडर ऐड कीजिए, सेक्सुअल ओरिएंटेशन ऐड कीजिए। काफी अच्छी मांग है, मतलब टेक्निकली एकदम सही मांग है, होगी कि नहीं पूरी वो बात की बात है। दक्षिण अफ्रीका ने 1996 में पहली बार सेक्सुअल ओरिएंटेशन आधारित डिस्क्रिमिनेशन को कानूनी रूप से बैन किया। यूके में एलन ट्यूरिंग लॉ आया 2017 में, आपने एलन ट्यूरिंग का नाम सुना होगा, 1930s, 40s, 50s का कंप्यूटर विजार्ड था। वो व्यक्ति स्वयं इस कानून की चपेट में तब आ गया था और 2017 में यूके ने माना कि हमने ऐसे हजारों लोगों पर अन्याय किया जिनके खिलाफ होमोसेक्सुअल लॉज में उनको कन्विक्शन दिया और उन सबको हम माफी देते हैं रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से। एलन ट्यूरिंग स्वयं कन्विक्ट हो गए थे 1952 में, तो उनको भी माफी दे दी और उनसे माफी मांगी है यूके ने। तो ये एक बड़ी अच्छी बात है, हिस्टोरिकल गलतियों के लिए माफी मांगना। उससे क्या होता है, समाज के आज के घाव भरना शुरू होते हैं, नहीं तो वो घाव तो रिश्ते ही रहेंगे हमेशा। The Indian states need such a law to do justice to a prisoners of social conscience. Supreme Court ने बोला है केंद्र सरकार हमारे सिस्टम को, पुलिस को, पब्लिक को मास मीडिया के जरिए सेंसिटाइज कीजिए, लेकिन 2018 के डिसीजन के बाद भी केंद्र सरकार ने कुछ नहीं किया। स्कूल्स और कॉलेजेस में बच्चों को यह सिखाया जाना जरूरी है कि सेक्सुअलिटी में डाइवर्सिटी होना प्राकृतिक है, अप्राकृतिक नहीं, ताकि हेटेरोनॉर्मेटिविटी का ये जो कॉन्सेप्ट बना हुआ है ये तोड़ा जा सके। हेटेरोनॉर्मेटिविटी मतलब केवल मेल और फीमेल ही हो सकते हैं और इसी से फिर होमोफोबिया क्रिएट हो जाता है। भारत के क्यूर्स के लिए कॉन्स्टिट्यूशन क्या रहा है, बहुत ही खूबसूरत किताब है, लेकिन पूरी तरह से अप्रभावी किताब है। आया समझ में? काफी लंबे चौड़े एडिट्स थे आज के, इसलिए समय हमको ज्यादा लग गया, पर आपको मजा आया कि नहीं इसको समराइज करके बताइएगा। अब इसी में से कितने सारे एमसीक्यू बन सकते हैं। प्यारे दोस्तों, interest rate small saving scheme पे सरकार के सामने बहुत दिक्कत हो गई है, करोड़ों लोग इसमें निवेश करते हैं, सरकार इसको कम कर नहीं सकती है क्योंकि आने वाले समय में जिन राज्यों में चुनाव हो रहे हैं वहां करोड़ों लोग इनमें निवेश भी करते हैं और इसको कम करते ही भारत की बहुत बड़ी आबादी की इनकम का सोर्स हिट होता है। तो स्मॉल सेविंग स्कीम जो सरकार डायरेक्टली कंट्रोल करती है, इनमें बैंकों का कोई रोल नहीं, उसमें सरकार के लिए अब इंटरेस्ट रेट का कम करना बहुत मुश्किल है। मार्च 31 को नोटिफिकेशन में सरकार ने कोशिश की थी, जिसका इतना विरोध हुआ कि सरकार को कदम पीछे खींचने पड़े थे। तो मुझे बताइए 1950 से भारत की सरकार ने स्मॉल सेविंग स्कीम्स क्यों लाई थी, बताइएगा। भूटान की हालत बड़ी खराब हो गई है दोस्तों, वैक्सीन्स की भारी कमी हो गई है और डेल्टा वेरिएंट के केसेस बढ़ते जा रहे हैं। छोटा सा देश है लेकिन बहुत दिक्कतों में है। भारत के लिए बहुत डरावनी खबर, the first terror attack using drones has happened. तो भारत में ड्रोन्स की मदद से पहला आतंकी हमला जम्मू में हो चुका है। यह आने वाले समय की बहुत खतरनाक दस्तक है।
अब विंबलडन में सारे दुनिया के टॉप प्लेयर्स भिड़ने वाले हैं। अभी हाल ही में हमने फ्रेंच ओपन की बात की थी, रोला गैरो की, याद है आपको? और नोवाक जोकोविच जो हैं पांच बार जीत चुके हैं, उनका उन्नीसवां मेजर होगा, फेडरर के लिए इक्कीसवां। मिजोरम के स्टूडेंट्स के लिए इंटरनेट के जरिए ऑनलाइन पढ़ाई करना भयंकर मुसीबत है। सिर्फ मिजोरम ही क्यों, पूरे भारत के करोड़ों बच्चों की शिक्षा भयंकर प्रभावित हो चुकी है। The power of an apology, जब कोई देश भूतकाल की गलतियों के लिए माफी मांगता है उसे अच्छा माना जाना चाहिए। और महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि इस तरह के दमनकारी समय का अंत जब तक नहीं होगा, डायलॉग में कोई मतलब ही नहीं है। हमारे सब्सक्रिप्शन COURSES में ज़रूर आएं, आपको बहुत अच्छा लगेगा। आज के लिए इतना ही, अब हम कल आपसे भेंट करेंगे। सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए। नमस्कार, जय।